हकीम साहब का Unani दवा लीजिए, इससे ज़िंदगी बदल जाएगी। अल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्त काम किए, बहुत अच्छा काम किए।
नमस्कार, आदाब, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, जैसा कि आप सभी से तो वादा किया ही था कि हम आपसे मिलने ज़रूर आएंगे, चाहे आप कहीं भी क्यों ना रहते हों, लेकिन उसके लिए आपको एक प्रयास करना होता है, आपको हमसे जुड़े रहना होता है। अगर आप लोग हकीम साहब के नुस्खे अपना के सेहतमंद हो गए हैं, बहुत सारे लोगों की आप मदद कर रहे हैं हकीम साहब के नुस्खों के ज़रिए, तो हम पहुंच रहे हैं आपके घर, आपकी सिटी में। तो हम इस वक्त मुंबई में मौजूद हैं, सफ़र लगातार हमारा चल ही रहा है और आज जिस जगह मैं बैठी हुई हूँ वो है घाटकोपर और यहाँ पे हमारे ख़ास मेहमान, हमारे ख़ास दर्शक, जी हाँ मैं बात कर रही हूँ मोहम्मद हुसैन साहब की। उनकी सेहत का हाल जानने हम आए हैं, वो कैसे हकीम साहब से जुड़े, कौन-कौन से नुस्खे उन्होंने अपनाए हैं, अब वो खुद को कितना बेहतर देख पाते हैं, ये सारी बातचीत आज हम उनसे करने वाले हैं। तो बिना देरी किए उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है सर, आदाब। सर आपकी उम्र कितनी है, क्या करते हैं आप, घर में कौन-कौन है?
चौ 54 साल है मेरी उम्र।
हम्म,
मैं होटल का व्यवसाय करता हूँ, धंधा है होटल का।
हम्म, हम्म,
और घर में हमारे छः जने हैं, दो बेटे हैं, दो बहू है और घरवाली।
हम्म, ठीक है। हकीम साहब से कैसे जुड़े और कब से जुड़े हुए हैं?
मेरे को चिकन गुनिया हो गया था दो दो हज़ार अठारह में, जब मेरे हाथ पैर बहुत दर्द कर रहे थे।
हम्म, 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 हम्म,
दो तीन साल मैं घर पे ही लेटा था।
हम्म,
तो उस वक्त ना मेरे को ऐसा लगा कि मैं जब टीवी देखा तो टीवी में हकीम साहब का लगा, तो देख रहा था तो बहुत जन सब जन जुड़े थे और हकीकत में सब जिनको आराम आ रहा था तो उन लोगों ने खुद फ़ोन करके के पूछे और डॉक्टर साहब के बारे देखा अच्छा है।
हम्म, ठीक है। हम्म, हम्म, जी जी। हम्म, हम्म,
तो जब मेरे को चिकन गुनिया से जब थोड़ा थोड़ा ठीक होने को लग गया, लेकिन आराम नहीं आ रहा था।
जी जी जी।
मेरे को घुटने में, कमर में बहुत दर्द था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो फिर भी बाद मैंने जब गोंद सियाह मंगाया, तीन साल मैंने दर्द झेला, मेरे को मालूम है।
हम्म, ठीक है।
जब गोंद सियाह मंगाया उसके बाद में फिर एक महीने के अंदर है ना मेरे को इंशाल्लाह आराम पड़ना गया।
हम्म, हम्म, कितना परसेंट आराम?
75% के ऊपर गया आराम।
और परेशानी कब से थी?
परेशानी तीन साल से थी मेरे को।
तीन साल से परेशानी थी।
हाँ,
एक महीने बाद आपको आराम पड़ना शुरू हुआ।
आराम पड़ना चालू हुआ।
हम्म,
मैं कुर्सी पे नमाज़ पढ़ता था और इंग्लिश बाथरूम तो यूज़ ही करता था, खड़े रह के मैं बात, नहाता था भी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। यानी तकलीफ बहुत ज़्यादा थी।
गुस्ल, हाँ गुस्ल भी खड़े रह के मैं करता था। लेकिन फिर बाद में क्या हो गया, जब ये हुआ तो एक महीने के अंदर मेरे को माशाल्लाह आराम गिर गया।
हम्म, हम्म, हम्म,
और फिर मैं ज़मीन पे बैठ कर नमाज़ पढ़ना चालू किया और अभी भी नमाज़ ज़मीन में बैठ के पढ़ता हूँ मैं।
हम्म। जी जी जी।
तो अभी की अगर मैं बात करूं तो अभी अब आपको कितना लगता है कि ये जो परसेंटेज है थोड़ा बढ़ा और आराम मिला?
बड़ा बड़ा वापस अभी अब भी नब्बे टका हो गया अभी।
हो गया है नाइन्टी परसेंट?
हाँ अभी एक डब्बा मैंने जो खिलिया का सौ ग्राम का ख़राब कर, उसके बाद में फिर और मंगाया मैंने। अब तो मेरा दिल करता है कि इंशाल्लाह छोड़ो ही नहीं।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। जी, तो दर्द के अलावा कोई और तकलीफ़ तो नहीं है आप?
नहीं नहीं, और कोई तकलीफ़ नहीं, खाली दर्द का ही था बस तकलीफ़। घुटने में बहुत दर्द था, कमर में दर्द था, हाथ पैर में दर्द था, उसके लिए मैंने
गोंद सियाह का इस्तेमाल किया।
गोंद सियाह का इस्तेमाल किया। तो है थोड़ा कड़वा है, लेकिन अब बीमारी है तो फिर बाद में थोड़ा कड़वा तो सहन करना ही पड़ेगा ना।
तो बेहद कड़वा है गोंद सियाह? हकीम साहब से जुड़ने से पहले आप लगभग कितने ट्रीटमेंट करा चुके थे?
मैं तीन साल से बहुत ट्रीटमेंट किया, गोली खाया, इतना दूसरा भी आयुर्वेदिक किया, क्या क्या किया, लेकिन मेरे को फ़र्क नहीं पड़ा।
हकीम साहब की कौन सी ऐसी बात है जो आपके दिल को छू गई और आपको लगा कि मुझे एक बार तो हकीम साहब की दवाई का इस्तेमाल करना चाहिए?
जब मैं देखता था, टीवी में देखता था, तो हकीकत में सब जन रो रो के दुआ करते थे,
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जो ठीक हो गए वो। बाद मेरे को भी दिखा लगा जुड़े के चलो। एक दो टाइम में मैंने देखा, फ़ोन किया, फिर बाद में ट्रायल किया, बिजी बिजी आ रहा था, फिर बाद में बोला अभी मंगा ही लूँ। फिर मैंने एक बम्बई में जो है एक रेड रोड में है, वहाँ से मंगाया।
हमारे क्लिनिक से।
हाँ, आपकी क्लिनिक थी उधर, उधर मंगाया और फिर बाद में और एक दूसरी जगह से मंगाया। तो वही मतलब मैं कंपनी से डायरेक्ट दिल्ली की कंपनी से मैंने मंगा लिया था,
अच्छा, आपने दिल्ली से भी मंगाया था, हमारी ही कंपनी से।
दिल्ली से। हाँ हाँ, मैं बोला उधर दूसरी जगह पे, तो बम्बई में बहुत जगह पे मिलते, लेकिन डॉक्टर साहब का एक बात ही था, कहना था कि नकली मत लो, भले पैसा थोड़ा ज़्यादा जाए लेकिन नकली मत लो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
फिर भी ज़्यादा कौन सा जाएगा, सौ ग्राम का पंद्रह सौ रुपये सोलह सौ रुपया होता है, यानी कि रोज़ का पचास रुपये भी हो जाता है।
जी जी जी।
एक टाइम का पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये बोलो कुछ भी। अभी जब मैं जो गोली खाता था उसमें एक गोली का मेरे को सैंतीस रुपया पड़ता था एक टाइम का, और दिन में तीन गोली, उस हिसाब से। और फिर वापस से वो पाँच गोली रहता था।
जी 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 जी। और डॉक्टर की फ़ीस अलग से।
डॉक्टर की फ़ीस अलग से, एक एक टाइम में आएगा तो हज़ार रुपये ले लेता था।
जी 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 जी।
और यहाँ बिना डॉक्टर के फ़ीस के और भी इतनी अच्छी चीज़ मिल रही है, तो फिर क्यों नहीं उनसे जुड़ेंगे।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। सर, घर पे भी कोई नुस्खे बनाए हैं आपने हकीम साहब के?
मैं गोंद मोरिंगा मंगाया था बाल के लिए, तो बहू लोग को भी माशाल्लाह अच्छा फ़र्क पड़ा।
ठीक है, और?
और पीछे जो पेट जो हजम करने का जो होता है ना, हाँ, कब्ज़ को गस को भी उसके लिए बनाया था मैंने घर पे।
हाँ हाँ हाँ, कब्ज़ और गैस के लिए। हम्म। आप ही ने बनाया था?
हाँ, घर पे मतलब रखते ना, बोल देते सब ओरिजिनल चीज़ बरोबर।
हाँ हाँ हाँ, जो वो मसाला बताते हैं।
हाँ, जो मसाला बनाते अपने हाथ से बरोबर कूट के उठ के।
हम्म। याद है वो कि वो क्या क्या बताते हैं सर?
नहीं, ऐसा मुझे याद नहीं, बना के रखते हैं।
<laughs> याद नहीं, लेकिन घर पे बना के रखा हुआ है।
हाँ, तसल्ली तसल्ली बहुत तसल्ली है।
तो उसे खा के भी तसल्ली मिलती है, आराम मिलती है, पेट में आराम मिलता है?
हाँ, सुबह पेट में आराम मिलता है एकदम अच्छा, पेट एकदम पूरा सुबह साफ हो जाता पूरा।
अच्छा अच्छा।
चलिए बहुत अच्छा लगा सर ये तो जान के। और आपको जब आराम मिला, ठीक है, उसके बाद कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने आपको देखा होगा, आपकी सेहत में सुधार देख रहे होंगे, तो उन लोगों तक भी आपने हकीम साहब के नुस्खे बताए, जब उनको भी कोई तकलीफ़ हुई?
हाँ बताया मैंने, दो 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 जन का घुटने का ऑपरेशन का डॉक्टर ने बोला था।
कितने लोग हैं सर? हाँ। हाँ, हाँ।
मैंने उनको जब मैंने लेना चालू भी किया था ना, तो मैंने उनको बोला रुको अभी मत करो, एक एक महीना एक महीना पंद्रह दिन जरा रुको, उसके बाद में मैं तुमको बताऊँगा।
हाँ, हाँ। हाँ। जी, जी, जी।
कहीं को डॉक्टर साहब के ऊपर मेरे को बहुत एक भरोसा था, लेकिन मैं भरोसा कैसे करूँ, जब मैं खुद खाऊँ तो मैं दूसरे को बोलूँ ना, नहीं तो फिर बाद में बोले कि कुछ भी बोले तुमने, तो इसके लिए नहीं।
हाँ। बिल्कुल। सही बात। हाँ, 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 नहीं।
फिर जब मैंने खाया, जब एक महीना एक महीने के बाद में मैंने उनको बोला घुटने का ऑपरेशन भी मत कराओ, डॉक्टर साहब का ले लो गोंद सियाह, जाके उन लोगों ने वही बम्बई की दुकान से लिए, और फिर बाद में गोंद सियाह लेने के बाद में अभी हो गया एक महीना, तो फिर बाद में घड़ी घड़ी फ़ोन करके बोलते हुसैन भाई बहुत अच्छा बोले, हाँ बहुत अच्छा।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म।
मैंने उनको लिंक भी भेज दिया था डॉक्टर साहब का, मुझे यूट्यूब में भी आता था ना, तो मैं लिंक भी उनको भेज दिया था, जाके उन लोगों ने लेके भी आए कपड़े से, आराम उनको
हम्म, हम्म, हम्म। जी, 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 जी। तो आराम है उन्हें? अच्छा, उनका जब आराम आप सुनते हैं कि देखिए आपने हुसैन साहब मुझ- हमें बताया और हमें आराम मिलने लगा है, कितना अच्छा लगता है सर ये बात सुन के?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगता है माशाल्लाह, इस तरह
जी, कि हकीम साहब बताते हैं उसके बाद हम भी वो नेक कार्य कर रहे हैं, हम और लोगों तक भी नुस्खे पहुंचा रहे हैं, क्योंकि जिस जैसे आपको आराम मिलता है हकीम साहब को सुन के इतना अच्छा लगता है, वैसे ही और लोग जब आपको बताते हैं।
नहीं बहुत अच्छा लगता है सब लोग को ना, इतना हो जाता है कि पूछो मत।
सर हकीम साहब आपको सुन रहे हैं, आपकी कभी बात नहीं हो पाई है, लेकिन हम जल्दी आपकी उनसे बात कराएंगे।
नहीं बात
तो इस इंटरव्यू के ज़रिए आप अपने मन की बात, दिल की बात उनसे कहना चाहते हैं तो कह सकते हैं हमारे इंटरव्यू के ज़रिए।
नहीं नहीं हाकिम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह उनको सेहत तंदुरुस्ती काम किए, बहुत अच्छा काम किया। ये तो बहुत जन इस तकलीफ से ना है, बहुत जन को तकलीफ है, कितने भी हम लोग देखते हैं ना बुढ़े बुढ़े लोग हैं बेचारे लोग एकदम लुढ़क लुढ़क चलते।
हम्म, जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म,
मैंने और दो तीन जन को बोला, बोला हाँ ले तुम लोग एक महीने में तुम ट्राई करेंगे ना, आधा रोटी नहीं खाएंगे, लेकिन ये पहला ले लेंगे बरोबर।
हम्म, हम्म, जी, जी।
और ऐसे भी नहीं कि अब कंटिन्यू रखने का है अपने को, दो महीना खा लो बस आराम बैठ जाओ।
हम्म, हम्म, हम्म। हकीम साहब की कोई ऐसी बात जो आपको बहुत अच्छी लगती है?
उनके बाद जो बात करने का तरीका तो बहुत अच्छा है माशाल्लाह, इतना अच्छा है ना कि पूछा, जैसा कोई आलिम है उन लोग ऐसे बात करते, जैसा कोई हाफिज़ कुरान रहता आलिम रहते उन लोग ऐसा बात करते वैसा बात करते।
जी, जी, जी। जी, जी। जी।
अल्लाह उनको सेहत देवे, बहुत अच्छे लगते।
हम्म। तो आप
इतने मैं एक घंटा कंटिन्यू बरोबर देखता हूँ, ये एक चैनल में हो गया, दूसरे चैनल में तो यूट्यूब में देखते रहेगा, डेली देखता हूँ मैं।
हाँ, हाँ, हाँ। डेली देखते हैं प्रोग्राम? जी। और जो लोग अभी तक Unani ट्रीटमेंट नहीं अपना रहे हैं, नुस्खे नहीं अपना रहे हैं सर, परेशान हैं बीमारियों से, दवाइयाँ खा खा के तंग हो गए हैं, इतने पैसे खर्च हो जाते हैं इलाज में, तो उन लोगों को आप अपने ज़रिए क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, ये Unani Hakim Suleman Hakim हकीम साहब का Unani दवा लीजिए, इससे ज़िंदगी बदल जाएगी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
दूसरा कोई इंग्लिश दवा उसको पीछे मत पड़ो और ये Unani दवा खाओ, अच्छा है। डॉक्टर साहब के साथ में जुड़ो, बहुत अच्छा है।
बिल्कुल, आपको देख के आपको स्वस्थ महसूस आप जैसा कि कर रहे हैं और आपके जो घर के सारे मेंबर्स हैं वो जब आपकी तकलीफ़ से भी रूबरू हो ही चुके हैं, ठीक है, जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत थी दर्द की, जब आप ठीक हुए हकीम साहब से जुड़ के, हकीम साहब की दवाइयाँ अपना के, तो घर के परिवार के सदस्य कैस क्या कहते थे?
बहुत खुश हो गए उन लोग, बोले हाँ अभी अब, अब अच्छा है, अभी एकदम ये खुश हो गए, एकदम बहुत खुश हो गए।
खुश हो गए वो आपको स्वस्थ देख के।
बोले हाँ अभी पहला मैं खाना नीचे नहीं बैठ के खाता था, कुर्सी पे खाना खाता था,
हाँ, हाँ, हाँ। अब सारे काम अच्छे से कर लेते हैं।
अभी सारे काम एकदम अच्छे से।
चलिए, किसी और की अब आपको ज़रूरत नहीं, किसी का सहारा लेने की आपको ज़रूरत नहीं है।
फिर वापस कुछ भी नहीं, नहीं किसका नहीं, अभी मैं अपना बरोबर नीचे बैठ के खाना खा लेता हूँ,
जी जी जी। सर, आप सब जितना भी काम था घर का तो आप कुर्सी पे बैठ के ही करते थे, यहाँ तक कि नमाज़ भी आपको कुर्सी पे बैठ के ही पढ़नी पड़ी और एकदम से जैसे आपने कुर्सी छोड़ी और आप नीचे बैठ के ही नमाज़ पढ़ने लगे और सारे काम आप करने लगे, तो घर वाले हैरान नहीं हो गए?
कुर्सी पे बैठ के। हाँ, घर वाले भी हैरान हो गए, बाहर वाले भी। मस्जिद में जब नीचे बैठ के नमाज पढ़ते जब भी मालूम पड़ा सबको। फिर सबसे ने पूछे कैसे हुआ, कई बार लोग तीन चार दिन रहते थे कुर्सी में नमाज पढ़ते तीन चार दिन। जब मैं नीचे बैठ गया ना तो फिर पूछे, फिर मैंने बताया ऐसा ऐसा, फिर उनको भी नुस्खा दे दिया, बोला लो।
तो यानी ऊपर वाले ने भी आपकी सुन ली और हकीम साहब के नुस्खे से भी आपको फ़ायदा मिल गया।
हाँ नहीं तो अल्लाह करे मैं ना, मैं अभी खुद भी ना तीन चार जन को और लेके आके देने वाला हूँ कि तुम ये लो, पहला वापरो, यूज़ करो, यूज़ करने के बाद में अगर ठीक हो गया तो मेरे को पैसा दे देना, और नहीं ठीक हो गया तो छोड़ देना। मैं तो और एक जन को तो दिया भी, अभी मैं दो तीन जन को ऐसे ही दूंगा कि भाई लो, तुम्हारी तकलीफ मेरे को भी नहीं देखी जाती है, तो इसके लिए तुम लो, यूज़ करो, और तुम्हारा दिल मानेगा ना फिर मेरे को पैसा देना, ताकि मैं और दूसरे को दूँ ना।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो अगर होगा तो देना, नहीं अगर तुमको तकलीफ नहीं हुआ है बोलते नहीं मेरे को ठीक नहीं हुआ तो ठीक है छोड़ो जान दो, मेरा पैसा गया वांदा नहीं।
जी जी।
लेकिन अगर हो गया ठीक ना और वो तुमको फ़र्क पड़ा फिर मेरे को पैसा दे देना, ताकि मैं और दूसरे को भी दे दूँ। तुमको एक बार अगर अच्छा लगने को लगा तो फिर बाद में तुम खुद होके मंगा लेंगे।
जी जी जी।
अब वो ऐसे ही एक जन को मैंने बोला था, हमारे साथ में उस दिन विक्रोली में किधर गए थे, तो फिर बाद में बोले कैसा हुसैन भाई, मैं बोला ऐसा ऐसा। बोलते हाँ उनको भी तकलीफ थी, तो बोले हाँ। तो बोलते फिर कैसा आएगा, मैं बोला मैं तुमको ला के देता हूँ, तुम एक महीना खा लेना, एक महीने का रहता खुराक, एक महीना खा लेना, अगर तुमको अच्छा लग गया तो फिर बाद में मेरे को पैसा देना उसका, नहीं तो मत देना। नहीं तुम बोलेंगे कि आप बोले थे डुप्लीकेट दिए वो सब, तो बोला हाँ ठीक है। फिर बाद में कपर में मैंने भेजा आदमी को, लेके आके दिया, और फिर बाद में जब उन्होंने खाए ना, फिर बाद में मेरे को बीस बाईस दिन में बोले बोले हुसैन भाई कितना पैसा हुआ था बताओ, आने जाने वाले का गाड़ी वाले का कितना खर्चा, सब बता के उन्होंने मेरे को पैसा दे भी दिया।
जी जी। सर, बहुत अच्छा लगा आपकी सारी बातचीत सुन के और यकीनन आपके जो सेहत है वो इतनी अच्छी हो गई, बेहतर हो गई। हमारी पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। आप ऐसे ही अच्छे रहें, सेहतमंद रहें, क्योंकि आपके आंसू ही हमारे पूरे प्रोग्राम की, Hakim Suleman Khan साहब की जो एक मुहिम है ना, उसको कामयाब बनाती है।
नहीं इंशाअल्लाह।
शुक्रिया सर अपना वक्त हमें देने के लिए।
शुक्रिया शुक्रिया ज़्यादा।
तो दर्शकों, आप सभी ने हुसैन साहब को सुना और उनके जो आंसू हैं वो बेहद हमारे लिए कीमती हैं, क्योंकि ये हमारे प्रोग्राम की कामयाबी के साथ-साथ आप लोगों का विश्वास होता है जो आप हम पे रखते हैं, क्योंकि जब आप ठीक होते हैं तो ये यकीन आपको हो जाता है कि हाँ, घरेलू नुस्खे हों, Unani ट्रीटमेंट हो, और जितनी बातें Hakim Suleman Khan साहब बताते हैं वो हमें स्वस्थ कर सकती है, सेहतमंद कर सकती है। हमें किसी और पे निर्भर नहीं होना पड़ता है। उम्र चाहे कोई भी क्यों ना हो, आप लोग खुद का ख्याल खुद रख सकते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो बस आपको करना क्या है, हमारे प्रोग्राम का हिस्सा नहीं, एक परिवार का सदस्य बनकर रहना होगा। अगला नंबर आपके घर का भी हो सकता है। एक बार फिर मैं हाजिर होंगी एक और नए दर्शक के साथ। तब तक के लिए आप लोग रखिए अपना ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।